नमस्कार दोस्तों वेदिक मैथमेडिक्स के एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है आप लोगों ने अक्सर ये देखा होगा कि कैलकुलेशन करते समय हम ये नहीं समझ पाते कि कौन सा नंबर किस नंबर से डिवाइड होगा इसे लिए आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा दो से लेकर ग्यारा तक के सारे डिविजिबिल्टी रूस के बारे में जिससे आपकी कैलकुलेशन स्पीड में काफी फर्क पड़ेगा तो सुरुआत करते हैं नंबर दो से अगर हमें ये देखना है कि कोई नंबर टू से डिविजिबिल है या नहीं तो हमें डिवाइड करने की कोई ज़रूरत नहीं है हमें सिर्फ इतना चेक करना है कि उस नंबर के लाश्ट में जीरो, टू, फोर, सिक्स या फिर एट आता है क्या अगर इन में से कोई भी डिजिट उस नंबर के लाश्ट में आती है तो वो नंबर टू से डिविजिबिल होगा और अगर नहीं आती है तो वो नंबर टू से डिविजिबिल नहीं होगा अब हम बात करेंगे थ्री के डिविजिबिल्टी रूल के बारे में मालीजिए हमें ये चेक करना है कि 2979 3 से divisible है या नहीं तो हम क्या करेंगे हम इस नम्मर की सारे digits को अलग-अलग कर देंगे कुछ इस तरीके से और इसके बाद उन्हें add कर देंगे और अगर हमारा sum एक ऐसा नम्मर आता है जो 3 से divide होता है तो ये जो हमारा number है ये भी definitely 3 से divisible होगा जैसे इस case में हमारा answer 27 आया है और 27 3 से divisible होता है तो 2979 भी 3 से definitely divisible होगा अब बात करते हैं number 4 की अगर हमें ये चेक करना है कि कोई number 4 से divisible है या नहीं तो हमें उसकी केवल last की 2 digits को देखना है अगर उस number की last की 2 digits 4 से divisible होती है तो वो number भी 4 से divisible होगा जैसे example के तौर पर 2648 को ले लेते है इसकी last की 2 digits से 48 और 48 तो 4 से divisible होता है तो इसका मतलब 2648 भी 4 से definitely divisible होगा number 5 का divisibility rule तो बेहद आसान है इसकी लिए हमें सरफ इतना चेक करना पड़ता है कि हमारे number की last digit 5 या 0 में से 1 है या नहीं अगर हमारे number की last digit 5 या 0 में से 1 कोई है तो हमारा number definitely 5 से divisible होगा जैसे 505, 1195, 3050 ये सारे number 5 से divisible होगे number 6 की divisibility चेक करने का rule यह है कि अगर कोई number 2 और 3 दोनों से divisible होता है तो ही वो number 6 से divisible होगा वर्णा नहीं होगा 6 का divisibility rule बाकी rules के मुकावने इतना ज्यादा effective नहीं है और ये बहुत ज्यादा time consuming है इसलिए इससे भेटा तो यही है कि आप direct 6 से divide कर लें तो इसलिए हम अगले divisibility rule पर चलते हैं अब बात करते हैं 7 के divisibility rule के बारे में माल लीजिए हमें ये चेक करना है कि 798 7 से divisible है या नहीं तो इसके लिए सबसे पहले तो हमें इसकी last digit को अलग करके उसे 2 से multiply करा देना है और जो भी हमारा answer आएगा हमें उसे बचे हुए number में से minus करा देना है अगर हमारा answer एक ऐसा number आता है जो कि 7 से divisible है तो हमारा number भी 7 से divisible होगा अब क्योंकि यहाँ पर 63 7 से divisible होता है तो 798 भी 7 से definitely divisible होगा ये होता है 7 का divisibility rule नमबर 8 के divisibility rule की बात कर लेते है तो ये पता करने के लिए कि कोई number 8 से divisible है या नहीं हमें उस number की last की 3 digits को 8 से divide करके देखना है अगर वो 8 से divide हो जाती है तो हमारा number भी 8 से divide हो जाएगा अब 9 के divisibility rule पर आते है नमबर 9 का divisibility rule बिलकुल 3 के divisibility rule के जैसा है माल लेजिए हमें 8 37 के लिए चेक करना है तो हम 8 37 की सारे digits को अलग-अलग करके लिखतेंगे और उसके बाद उनका sum निकाल देंगे तो हमारा sum 18 आएगा अब क्योंकि 18 जो है वो 9 से divisible होता है तो इसलिए 8 37 भी 9 से divisible होगा 10 का divisibility rule तो आप सब जानते ही होंगे कि अगर किसी number के last में 0 आता है तो ही वो number 10 से divisible होगा वरना नहीं होगा अब आते हैं 11 के divisibility rule की तरफ इसको मैं एक example से समझाओंगा माल लीजिए हमें चेक करना है कि 483 2718 11 से divisible है या नहीं तो इसके लिए सबसे पहले हम last digits से start करेंगे यानि की 8 से और एक एक number छोल कर हम इसकी सारे digits को अलग-अलग कर लेंगे कुछ इस तरीके से अब इसके बाद हम इन digits का sum find कर देंगे और इसके बाद हम इनका difference find करेंगे अगर हमारा answer 0 या फिर 11 का multiple आता है तो हमारा number 11 से divisible होगा वरना नहीं होगा तो ये थे सारे divisibility rules जिनका इस्तिमाल करके आप ये पता कर सकते हैं कि कौन सा number किस number से divisible होगा कैलकुलेशन करते समय ये tricks आपके बहुत जादा काम आने वाली है तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो आप हमें comment section में बता सकते हैं दोल्चक्डिक्डिक्डर्टर्ण तो आपके वाचीं झाल झाल